हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको मैट्रिमोनियल केसेस के बारे में ये समझाने वाला हूं। इन केसेज में वो जो स्टेज होती है जहां पर आप ये समझते हैं कि इन चीज़ों को हम निपटा लेते हैं, तो उस पर मैंने देखा कि बहुत सारे लोग बहुत सारी गलतियां करते हैं और वो जो गलतियां करते हैं उससे आपको नुकसान होता है। देखिए, एक बार ना हमको एक शॉप पसंद आई, हमने एक शॉप खरीदनी थी। जो शॉप का ओनर था, हमने कहा भाई आप इसका क्या रेट देंगे, तो उन्होंने हमको 25 लाख बोला और हमने उनको बोला था आई थिंक 17 लाख। हमने कहा इससे ऊपर हम आपको नहीं देंगे, 17 लाख हम आपको देंगे इसका। अब वो जो बंदा था वो कहता है अरे सब क्या बात कर रहे हो आप, 22 लाख में तो सामने वाले लेने को रेडी बैठे हैं, दो दिन पहले इनका ऑफर आया था, हमने उनको 22 में मना कर दिया। तो यानी उसका इनडायरेक्ट हमको कहना ये था कि 22 से ऊपर ही होगा जो होगा। तो हमने उनसे कहा कि ठीक है सर, अगर वो 22 आपको दे रहे हैं आप 22 में उनसे कर लीजिए, जयराम जी की, हम निकल लिए। और हमने उनसे किसी भी प्रकार का अगले एक महीने तक कोई कॉन्टैक्ट नहीं किया। आफ्टर वन मंथ वो हमारे एक रिलेटिव की शॉप पे गए और वहाँ जाके बोलते हैं कि साहब वो आप शॉप के लिए आए थे, उसका क्या करना है, आप कह रहे थे 22 में आपके पास ऑफर है, इसलिए हमने दोबारा आपको छेड़ा नहीं। और फिर उस पर निगोशिएट हुआ कि नहीं नहीं थोड़ा बढ़ लेते हैं, और फाइनली वो 20 में डील हो गई। तो कहने का मतलब है कि हम उनके पीछे नहीं भागे। अगर हम उनके पीछे भागते तो ऑब्वियसली ये डील 20 में कभी हो नहीं सकती थी। और वैसे भी ज़िंदगी की एक सीधी सी चीज़ होती है, आप जिस चीज़ के पीछे भागते हो वो चीज़ आपसे दूर भागती है, और जिसको आप इग्नोर करते हो वो चीज़ आपके पास आती है। और यहाँ तो वैसे भी पूरा साइकोलॉजिकल ही है, है क्या कि भाई वो लोग भी ये चाह रहे हैं कि आप उनके पास आओ, आप उनको अप्रोच करो, और अगर उनको ऐसा लगा कि आपकी नीड है, आप इससे बाहर आना चाहते हो, आप प्रेशर झेल नहीं पा रहे हो, तो जाहिर सी बात है ना फिर डिमांड बढ़ेगी। तो इसके लिए आपको समझना चाहिए कि डिमांड किसी चीज़ की कब घटती है और कब बढ़ती है। घटती तब है जब आप सामने वाले को अप्रोच करना छोड़ देते हैं, आप कहते हैं कि ठीक है हटाओ। और जब आप किसी भी चीज़ के लिए सामने वाले के पीछे पीछे लगोगे बार बार, तो उससे क्या होगा, उससे डिमांड बढ़ेगी। तो डिमांड बढ़ेगी तो आपका नुकसान है। और प्रॉब्लम ये है कि आप लोग ये समझते हैं कि भाई डिस्प्यूट हो गया, पत्नी चली गई, नहीं आ रही है, तो बस फटाफट Settlement हो जाए, मुझे जल्दी चाहिए। आज के समय पे सब्र किसी के पास भी नहीं है और जल्दी सबको चाहिए, हर काम में जल्दी है, शादी भी जल्दी करनी होती है और उसके बाद divorce भी जल्दी चाहिए होता है, निपटाना भी जल्दी होता है। मेरे पास टाइम नहीं है, मुझे शांति चाहिए, मुझे मानसिक शांति चाहिए, ऐसा नहीं होता जीवन में। जब आप किसी समस्या में फंसते हैं, उस समस्या से बाहर आने का एक प्रॉपर तरीका है। इसलिए अगर समस्या ऐसी है जिसमें आपको कुछ समय देना आवश्यक है और आप बहुत कम समय में उससे बाहर आना चाहते हैं, तो जाहिर सी बात है आपकी तरफ से कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर होगा जो कि नहीं होना चाहिए था, और उसका फ़ायदा दूसरी पार्टी को मिलेगा और आपको नुकसान होगा। इसलिए जल्दबाजी तो बिल्कुल भी ना करें। अगर आप इस चीज़ में आ चुके हैं, अब आप इससे बाहर निकलना चाहते हैं, तो ये तो निश्चित कर लें कि थोड़ा टाइम आपको इसमें देना पड़ेगा, कुछ साल अपने देने पड़ेंगे, तभी बाहर आ पाओगे। जल्दी जल्दी जो होते हैं कि एक महीने में दो महीने में बाहर आ जाएं, उसका सिर्फ एक तरीका है कि वो जो कह रहे हैं, वो जितनी डिमांड मांग रहे हैं उतनी पूरी कर दो, बाहर आ जाओगे। उसके बाद भी वैसे तो गारंटी नहीं होती, कई बार उसके बाद भी धोखाधड़ी हो जाती है। लेकिन मेरे पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूरे तरीके से गलत है। ठीक है, अगर आपको लग गया कि चीज़ें ख़राब हो गई हैं, अभी उनकी तरफ से डिमांड्स आ रही है, तो थोड़ा सा फाइट करो ना।
दो चीज़ें एक साथ कभी नहीं हो सकती। अभी कुछ समय पहले मेरे को एक कॉल आया था, वो बंदा बोलता है कि सर जितना कुछ भी हो रहा है सब बहुत गलत हो रहा है and we have to fight for it because इतना सब कुछ गलत है, कोई कुछ करता है क्यों नहीं, आप लोगों आप लोग इतना सब लॉ जानते हो, आप लोग कुछ क्यों नहीं करते हो। तो मैंने उनसे बोला, मैंने कहा ठीक है तो अभी आपके साथ इतना कुछ हो गया है तो आप इसमें फ़ाइट करो। बोला नहीं मेरे को फाइट नहीं करना है क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है इतना, मेरे पास मम्मी पापा है, मेरी ये प्रॉब्लम है पर्सनल, मेरी ये प्रॉब्लम है, मेरी प्रॉब्लम, मुझे तो इससे बाहर आना है Settlement करके। तो देखिए आप किस तरह से आदमी कॉन्ट्राडिक्टरी बातें कर रहा है। एक तरफ तो आदमी ये कहता है कि ये बहुत गलत है, we have we have to fight, और दूसरी तरफ कह रहा है नहीं मुझे इन सब में नहीं उलझना, मुझे निकलना है। तो ऐसा नहीं होता है, दोनों ऑप्शन को आप एक साथ नहीं अपना सकते हो। तो यहाँ तो फिर वही बात हो गई ना कि पर्सनली तो मैं इससे बाहर आना चाहता हूँ, लेकिन दूसरे के कंधे पे मैं बंदूक रख के कहता हूँ कि आप फाइट करो इसके लिए क्योंकि देश में गलत हो रहा है, बट मैं फाइट नहीं करूँगा, मुझे फाइट नहीं करनी है क्योंकि मेरा टाइम खराब हो रहा है। तो जब आप परेशानी में हैं, आप फाइट नहीं करना चाहते, तो दूसरा कौन और क्यों आपके लिए फाइट करेगा। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना, हर एक व्यक्ति को अपनी लड़ाई खुद लड़नी पड़ती है। देखो दो चीज़ें होती हैं, एक तो होता है कि लेक्चर, लेक्चर आप किसी भी चीज़ पे कितना भी बड़ा दे लो, लेकिन प्रैक्टिकली अगर आप उस चीज़ को नहीं कर रहे हैं, प्रैक्टिकली आप कहते हैं यार मैं Settlement कर लूँ वो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन जस्टिस पे और न्याय पे स्पीच आप बहुत अच्छी दे लेते हैं, तो फिर इसका कोई फ़ायदा नहीं है। जब तक आप खुद नहीं लड़ेंगे, जब तक आप खुद फाइट नहीं करेंगे, तब तक कुछ भी नहीं है। अगर आप आराम से बाहर आना चाहते हैं तो ये समझ लीजिए फिर हर एक आदमी आराम से ही बाहर आना चाहता है। कौन इन सब चीज़ों में आज के समय पे इन्वॉल्व होना चाहता है? जब जो इंसान पार्टी है, जो इंसान पीड़ित है, वो नहीं चाह रहा है कि मैं फाइट करूं, तो वो व्यक्ति जिसका प्रोफेशन है या जिसका इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है, वो क्यों चाहेगा कि मैं इसके लिए फाइट करूं? सबसे ज़्यादा तकलीफ किसे है? जिसके साथ बुरा हो रहा है। तो जिसके साथ बुरा हो रहा है एटलीस्ट वो तो खड़ा होना सीखे, वो तो सोचें कि हमें फाइट करनी है। और वैसे तो मैं आपको ये कहूँगा हमेशा प्रैक्टिकल माइंडेड होना चाहिए। कुछ मामले ऐसे होते हैं जहाँ पे फाइट करनी बहुत ज़रूरी होती है, सामने वाले ऐसे होते हैं। कुछ मामले ऐसे भी होते हैं जहाँ पर हमको फ़र्क नहीं पड़ रहा होता और हम इससे बाहर आ सकते हैं, तो हमें बाहर भी आ जाना चाहिए। मतलब कभी भी आपको बहुत रिजिड नहीं होना चाहिए कि किसी भी चीज़ पे आप अटक गए, डंडा झंडा गाड़ दिया कि बस अब तो मैं ऐसा करूँगा। ऐसे में सिर्फ लाइफ ख़राब होती है। केवल आपको ये सोचना है कि प्रैक्टिकल क्या है। अगर सामने वाले आपसे कुछ ऐसा डिमांड कर रहे हैं, ऐसा एक्सटॉर्ट करना चाह रहे हैं जो आपको लग रहा है कि मेरा फ़ायदा उठा रहे हैं, कभी भी नहीं करना चाहिए, आपको फाइट करनी चाहिए। और अगर आपको लगता है कि कि थोड़ा सा कंट्रीब्यूट करके मैं इससे बाहर आ रहा हूँ, तो मुझे नहीं लगता फिर इन चक्कर में पड़ना चाहिए, आपको इससे बाहर आना चाहिए। यानी कुल मिला के बात यह है कि प्रैक्टिकल बात ही होनी चाहिए और आप प्रैक्टिकल ही चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यदि आप थ्योरेटिकल चलेंगे या किसी पर्टिकुलर आइडियोलॉजी पर चलेंगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई राहत आपको मिलेगी। चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.